हेलो बच्चो आज बिटम आपको एक पोयम कराने जा रहे हैं जिसमें हम आपको आपकी जो रिष्टेदारी होती है जिसे आप रिष्टेदारी बोलते हैं और जो आपकी का परिवार होता है जिसमें आप सब लोग रहते हैं इन सब के बारे में बताएंगे कि जो इसमें में क्या कहते हैं तो शुरू करें ओके रिष्टे को अंगरे जी मेंरे रिलेशन और संढब for me को मादर पापा को फादर कहते हैं बेहन को सिस्टर भाई को ब्रोदर कहते हैं इन सब को मिला कर उसको फैमली कहते हैं तो देखि इसमें उसे क्या क्या बता है आपको रिष्चदारी जोती है इसका क्या कहते हहे रिलेशन क्या कहते है रिष्चदारी को रिलेशन मम्मी को पापा को बैहन को पाइस loosen Car और भाई को और इन सब को जो मिलाकर बने उसे family ओके तो आगे start करते हैं बाबा नाना को हम ग्रेंड फादर कहते हैं बाबा नाना को हम ग्रेंड फादर कहते हैं दादी नानी को हम ग्रेंड फादर कहते हैं चाचा और मामा को हम अंकल कहते हैं चाची और मोसी को हम आंटी कहते हैं रिष्टो को अंग्रे जी में relation कहते हैं इन सब को मिलाकर उसको family कहते हैं तो अब देखें नेक्स्ट वाले में उन्होंने क्या समझाया बाबा हुए नाना हुए इन सब को मिलाकर क्या कहते हैं उन्हें ग्रेंड फादर और दादी हुए नानी हुए इन सब को क्या कहते हैं ग्रैंड मदर चाचा हुए मामा हुए और मोसा जी हुए उनको क्या कहते हैं अंकार और चाची मामी और मोसी उन सब क्या कहते हैं आंटी तो आ गईती बाद समझ में अब तो नहीं बूलेंगे तो क्लापिंग करें